नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में जो एसिड अटैक होते हैं उसको लेकर क्या-क्या कानून है। ये बात क्यों चर्चा में है? क्योंकि हाल ही में दिल्ली के अंदर हमें देखने को जैसे मिला एक लड़की, सत्रह साल की एक लड़की, जिसके ऊपर एसिड जैसी कोई चीज़ फेंकी जाती है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि यहाँ जो कानून है भारत में वो कैसे वर्क करते हैं, कितनी यहाँ पर सज़ा का प्रावधान है, यहाँ पर एसिड बिक्री को लेकर क्या-क्या भारत सरकार ने कंट्रोल कर रखा है। तो इन चीज़ों को बहुत अच्छे से देखने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्या हुआ, दिल्ली में तीन लड़कों ने एक युवती पर एसिड अटैक किया और जैसे ये हुआ तो देखिए कुछ एसिड जैसा एक सब्सटेंस जो है वो यहाँ पर एक लड़की के ऊपर डाला जाता है। आप यहाँ पर एक इमेज देखेंगे ना, द इंडियन एक्सप्रेस की एक न्यूज़ है, वहाँ पर ये एक एक्चुअल में वीडियो है, सीसीटीवी में ये वीडियो आई है। तो यहाँ देखेंगे कि ये रही लड़की, सत्रह साल की लड़की है। ये युवक यहाँ से आते हैं, बाइक चलाते हुए आते हैं और इनके हाथ में कुछ ऐसा होता है कि वो इस लड़की पर फेंक देते हैं। यहाँ पर जैसे ही फेंकते हैं तो लड़की को मतलब पेन होने लगता है और वो भागने लग जाती है यहाँ पर। तो ऑब्वियसली ये सब चीज़ें हो रही हैं, तो हम ये देखेंगे कि भारत में इसको लेकर क्या-क्या चीज़ें जो हैं या फिर क्या-क्या कानून जो है वो बनाए गए हैं, क्या कोई अलग से कानून है अगर किसी के ऊपर एसिड अटैक हो जाता है तो। खैर, अब यहाँ अगर आप देखेंगे ना, एक मिनट मैं आप लोगों को करवाता हूँ। हम्म, तो ये एक वीडियो है, देखिए यहाँ देखिए, एक मिनट, तो हाँ ये देखिए, हम्म, ये रही लड़की। अब यहाँ से वो लड़के आएंगे, ये आ गए, ये लड़के आ गए। अब इसके ऊपर जो है वो ये, हाँ ये कुछ ऐसा पदार्थ है इन्होंने इसके ऊपर फेंका और ये यहाँ से भाग गई। तो ऑब्वियसली पेन होने लगा था ये लड़की को, तो ये भागने लग गई थी। खैर, अब बात आते हैं भारत में जो एसिड अटैक है वो कितने हो रहे हैं, क्या-क्या इनके आंकड़े हैं हमारे सामने। देखिए ये बात खुद एनसीआरबी यानी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये खुद बोलती है, यानी भारत सरकार के द्वारा ये बात खुद बोली गई, उनके द्वारा ये आंकड़े दिए गए हैं कि दो हज़ार उन्नीस में एक सौ पचास केस आए थे, दो हज़ार बीस में एक सौ पाँच केस आए, दो हज़ार इक्कीस में एक सौ दो केस आए। और पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश जो ये, ये मामले सामने आए इनमें टॉप ही किया इन दोनों ने। लगभग पचास परसेंट जो केस हैं वो पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश इन दोनों में से ही आते हैं। सबसे ज़्यादा संख्या इन दोनों देश, क्या कह रहा हूँ, राज्य में से ही रहती है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस में एसिड अटैक की जो चार्जशीट है वो तिरासी परसेंट की रेट थी और सज़ा की जो दर रही यानी सज़ा की जो रेट है वो चौवन परसेंट। चार्जशीट मतलब कि पुलिस किसी को गिरफ्तार करती, गिरफ्तार करने के बाद उसके खिलाफ वहाँ पर सारे सबूत इकट्ठा कर लेती, तो एक चार्जशीट फाइल करती है, फिर उसको वो कोर्ट में लेके जाती है, फिर वहाँ से कोर्ट में उस चार्जशीट के ऊपर मतलब कि जो जज हैं वो फैसला सुनाते हैं, जब मतलब उस चार्जशीट के ऊपर नहीं, वो सब चीज़ों को देखते हैं, फिर वहाँ पर जो है वो सज़ा सुनाई जाती है। तो ये 2019 में 83% चार्जशीट, मतलब बहुत जल्दी चार्जशीट दायर की गई थी, फिर उनके ऊपर सज़ा का प्रावधान 54% रहा था। यहाँ पर 2020 में अगर हम बात करें, चार्जशीट जो वो 86% यानी बढ़ चुकी थी और 72% जो वो दर्ज होती वो सजा की रही थी। 2021 में चार्जशीट जो है वो 89% तक जा चुकी थी और लेकिन यहाँ पर सजा का जो एक रेट है वो 20% तक ही रहा था। 2015 में जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उन्होंने सभी स्टेट्स के लिए एक एडवाइजरी जारी की थी कि अपने यहाँ पर स्टेट में एक स्पीडी जस्टिस जो है वो मतलब कि तैयार करें, मतलब कि स्पीडी जस्टिस ऐसे केस के अंदर लेके आए जहाँ पर एसिड अटैक जो है वो सामने आता है। तो ये एक परामर्श देने की उन्होंने मतलब कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने जारी किया था सभी स्टेट्स के लिए। अब बात करते हैं कि भारत में एसिड अटैक को लेकर क्या-क्या कानून है। एक आती है हमारे सामने इंडियन पीनल कोड। देखिए 2013 तक कोई सेपरेट से कोई एसिड अटैक को अपराध के नियम में मतलब नहीं बनाया गया था। एसिड अटैक को यहाँ पर अलग से 2013 के बाद आईपीसी के अंदर 326 धारा ए के अंदर रखा गया, जिसमें बोला गया कि 10 वर्ष के लिए कम से कम सजा और यहाँ पर अधिक से अधिक सजा जो है वो कारावास यानी कि मतलब उम्र कैद की सजा तक वहाँ पर सुनाई जा सकती है। अगर कोई ट्रीटमेंट के लिए अगर मना कर देते, देखिए कानून में पुलिस अधिकारियों द्वारा पीड़ितों की जो एक एफआईआर है या फिर ट्रीटमेंट है, अगर इसके लिए अगर मना कर दिया जाए तो यहाँ पर भी सजा के प्रावधान है। देखिए ट्रीटमेंट के लिए इनकार कर दें, भले वो सरकारी हॉस्पिटल हो या निजी हॉस्पिटल हो, अगर ऐसा कर दिया तो एक साल की सजा, और यहाँ पर पुलिस अधिकारी के द्वारा अगर उसने अपनी ड्यूटी सही से नहीं निभाई तो उसको दो साल तक की कैद हो सकती है। ये सब चीज़ें यहाँ पर रखी गई हैं भारतीय कानून के अंदर। अब बात आती है कि जो एसिड अटैक है उसको रेगुलेट कैसे किया जाता है। देखिए एक द पॉइजन एक्ट 1999 है, इसमें क्या था, सुप्रीम कोर्ट ने खुद संज्ञान लिया था, यानी खुद अपनी तरफ से एसिड अटैक को ये बोलता कि ये बात करते हुए कि एसिड पदार्थों की बिक्री के ऊपर कोई रेगुलेट जो है वो आदेश पारित किया गया था। आदेश के अकॉर्डिंग कहा गया था कि गृह मंत्रालय ने सभी राज्यों को एक सलाह जारी की कि कैसे एसिड अटैक की बिक्री जो सेल है उसको रेगुलेट किया जाए, और इसके लिए एक मॉडल भी तैयार किया गया था, model poison possession and sales rule 2013, ये भी तैयार किया गया था। अब इसका परिणाम क्या निकला? परिणाम ये निकला कि राज्यों को इस मॉडल के नियम के आधार पर अपने खुद के नियम बनाने के लिए कहा गया, क्योंकि ये जो पॉइजन का जो मामला है, ये जो सब मामले जो थे वो राज्य के अधिकार क्षेत्र में आते थे। डेटा का रख रखाव, देखिए एसिड की ओवर द काउंटर बिक्री यानी बिना किसी वैध नुस्खे, मतलब कि आपको प्रिस्क्रिप्शन किसी ने नहीं दे रखा है तब तक तो भैया आपको अनुमति है नहीं। जब तक विक्रेता एसिड की बिक्री का रिकॉर्ड रखने वाली लॉगबुक या रजिस्ट्री नहीं रख लेता। अब इस लॉगबुक में क्या होता है, एसिड बेचने वाले व्यक्ति का विवरण, बेची गई जो मात्रा है और व्यक्ति का पता, एसिड खरीदने वाले का कारण, ये सब चीज़ें इस लॉगबुक में शामिल होती हैं।
इसके अलावा क्या है, देखिए आयु प्रतिबंध और दस्तावेजीकरण। देखिए बिक्री केवल सरकार के द्वारा एक यहाँ पर फोटो आईडी होगी जो सरकार ने दी होगी उसके आधार पर ही की जाएगी, और जो बायर है यानी जो खरीदार है उसको ये साबित करना होगा कि उसकी उम्र 18 साल से ऊपर है। ऑब्वियसली वो सब चीज़ें दिखाएगा, दस्तावेज दिखाएगा, तभी वो चीज़ें होंगी। एसिड स्टॉक की जब्ती, देखिए जो सेलर्स हैं ऑब्वियसली वो स्टॉक कुछ अपने पास रखेगा, जितना भी रखेगा वो अपनी सारी डिटेल जो है वो एसडीएम यानी कि सब डिविजनल मजिस्ट्रेट को जाके देगा 15 दिन के अंदर। अब उसके पास कुछ ऐसा स्टॉक है जो अनडिक्लेयर्ड है, यानी उसने किसी को बताया नहीं, तो अगर एसडीएम को ये बात पता चली तो वो सारी जो अनडिक्लेयर्ड स्टॉक है वो अपने पास जब्त कर लेंगे और जुर्माना जो है 50,000 तक लगा सकते हैं, ये उनके पास पावर है। फिर एक रिकॉर्ड कीपिंग है। देखिए नियमों के अनुसार जो है ऑब्वियसली कहीं ना कहीं एसिड तो चाहिए होता है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो गए, रिसर्च लेबोरेटरीज होगी, हॉस्पिटल होगी, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो गए या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, इन सब में कहीं ना कहीं तो एसिड की रिक्वायरमेंट होती है। तो यहाँ पर जब ये एसिड रखते हैं, उनका स्टोर होता है, तो ये सारे उनको मेंटेन करना होगा, रजिस्टर उनका मेंटेन करना होगा और ये सारी बातें जो है वो एसडीएम तक भी पहुँचानी होंगी। सारी चीज़ें यहाँ पर संबंधित एसडीएम को भी दर्ज करवानी पड़ेंगी। तो ये हो गया यहाँ पर कंट्रोल करने के कुछ नियम। अब इसके अलावा जवाबदेही किसकी बनेगी? देखिए एज पर रूल जो बोला गया है कि एक पर्सन जो है उसको अकाउंटेबल बनाया जाएगा, जो पोसेशन करेगा, जो एसिड एसिड अपने पास रखेगा, उसको सेफ रखेगा अपने प्रमाइस के अंदर। साथ ही साथ जहाँ पर एसिड स्टोर है वहाँ पर अगर कोई बच्चे आ रहे हैं या फिर पर्सनल यानी कोई स्टाफ भी है, तो उनके जाते समय वो उनकी चेकिंग भी करेगा, ये कंपलसरी होगा जहाँ पर एसिड स्टोर किया गया है। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें एक अकाउंटेबल व्यक्ति को की जाएंगी। अब एसिड अटैक पीड़ितों को मुआवजा और देखभाल कैसे की जाती है? देखिए मुआवजे की अगर मैं कंपनसेशन की बात करूं तो देखिए एसिड अटैक पीड़ितों को जो भी संबंधित राज्य या फिर जो भी केंद्र शासित प्रदेश है उसके द्वारा देखभाल और उनको वापस समाज में लाने की जो लागत है कम से कम 3 लाख रुपए का मुआवजा दिया जाता है। निःशुल्क उपचार, राज्यों से ये उम्मीद भी की जाती है कि वे सुनिश्चित करें कि एसिड अटैक के जो पीड़ित हैं उनको चाहे भले गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल हो, वहाँ पर निःशुल्क उपचार उनके लिए उपलब्ध करवाया जाए। पीड़ित को दर्ज किए जाने वाले जो देखिए ऑब्वियसली यहाँ पर जो मुआवजा उनको दिया गया उसमें ये नहीं होना चाहिए कि इलाज का खर्च भी उसमें शामिल कर दिया जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। बिस्तरों को भी एक तरीके से बोला गया कि रिजर्व रखा जाए, बेड को जब रिजर्व रखा जाए। देखिए एसिड अटैक पीड़ितों को ऑब्वियसली प्लास्टिक सर्जरी की प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है और इसलिए एसिड अटैक पीड़ितों के इलाज के लिए निजी अस्पताल में कम से कम 1 या 2 बिस्तर तो रिजर्व रखे जाने चाहिए।
समाजीकरण एक, सामाजिक एकीकरण कार्यक्रम, राज्यों को भी पीड़ितों के लिए सामाजिक एकीकरण कार्यक्रमों का विस्तार किया जाना चाहिए ताकि जो एसिड अटैक के जो विक्टिम हैं वो समाज में वापस घुल मिल सकें। ये कैसे करेंगे? देखिए एनजीओ हो गई, विशेष रूप से उनके पुनर्वास संबंधित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ये काम कर सकती हैं। एनजीओ जो भी काम करती हैं आप देखते भी हैं। अब आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए किसी को भी पीछे नहीं छोड़ने का वादा। महिलाओं के खिलाफ आपने कितनी हिंसा देख ली, अब इतनी ज़्यादा वॉयलेंस महिलाओं के खिलाफ हो रहा है तो वो कैसे एक अचीव कर पाएंगे इक्वालिटी, उनका डेवलपमेंट, वो कैसे शांति से रह पाएंगे, ये सब चीज़ें कर पाना एक गर्ल्स या जो वुमेन का ह्यूमन राइट है वो हो पाना नामुमकिन है। अब यहाँ पर कुल मिलाकर जो एसडीजी यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, जहाँ पर ये बोला गया है कि कोई भी पीछे नहीं रहने वाला, जो एक वादा है कि किसी को पीछे नहीं छोड़ना है। अगर महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ इसी प्रकार की हिंसा रही तो ये सब चीज़ें आप एसडीजी के अंदर बोला गई हैं वो गोल वो कैसे प्राप्त करेंगे, वो सब चीज़ें हो नहीं सकती। एक होलिस्टिक अप्रोच, देखिए महिलाओं के खिलाफ भले ही आप अपराध देख रहे हैं, अब उनके कानून के लिए उनके लिए कानून भी बनाए गए हैं, लेकिन ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मुझे पॉइंट लगा कि जब तक होलिस्टिक अप्रोच नहीं बनाई जाएगी ये सब चीज़ें नहीं रुकने वाली। क्या आप केवल कानून से ही नहीं रोक सकते, ऑब्वियसली ये सब चीज़ें कैसे रुकेंगी? जो बच्चे हैं उनके सामने आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं अपने आप को, या फिर मतलब कि जो एक फैमिली है वो कैसे रिप्रेजेंट कर रही है, उसको क्या-क्या शिक्षा दे रही है, उसको समझा कैसे रही है, महिलाओं के साथ कैसे बात करनी चाहिए, उनके साथ मतलब व्यवहार उनका कैसा होना चाहिए। जब तक ये सब चीज़ें नहीं सिखाई जाएंगी, उनको स्टार्टिंग से अपने घर से शिक्षा नहीं दी जाएगी, वो ये जो चीज़ें हैं हम बात कर रहे हैं उनके खिलाफ हिंसा रोकने की या जो सब चीज़ें हो रही हैं उनको समानता, उनको विकास, ये सब चीज़ें हासिल करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आने वाली है। ऑब्वियसली पार्टिसिपेशन, देखिए जितने भी हम बात करते हैं कानून निर्माता, पुलिस भागीदारी, पुलिस अधिकारी, फॉरेंसिक विभाग, अभियोजक, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, न्यायपालिका, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग, जो भी गैर सरकारी संगठन है, पुनर्वास केंद्र सहित सभी जो स्टेक होल्डर उनको एक साथ मिलकर काम करने की आवश्यकता है। ये तो मैंने आप लोगों को एक टॉपिक बता दिया कि कैसे एसिड अटैक को लेकर हमारे देश के अंदर कानून है, लेकिन आप इस मुद्दे को अगर समझें तो देखिए एक महिला या फिर एक लड़की जिसके ऊपर ये अटैक होता है उसके ऊपर क्या-क्या गुजरती है, उसकी लाइफ कैसे चेंज हो जाती है, वो किन-किन चीज़ों का सामना करती है, उसके भी सपने होते हैं, वो कैसे सपनों को मतलब वो पूरा नहीं कर पाना, कितनी सब चीज़ें उसको देखना पड़ता है। तो हमारी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बनती है कि हम अपने घर परिवार के अंदर हमारे जो बच्चे हैं या फिर हमारे आसपास के पड़ोस के जो बच्चे हैं, हम उनको अच्छी शिक्षा से उनको समझाएं, उनसे बात करें कि इन सब चीज़ों को कैसे रोका जाए और कैसे मतलब ये सब चीज़ें आप देखेंगे ऑब्वियसली एक लड़की के ऊपर अटैक हुआ है तो ये किस बेस पे किया गया होगा, किसी ने, उस लड़की ने ये तो मना, ये तो ऐसा नहीं कहा होगा ना कि मैं तुम्हें कॉपी किताब नहीं दूंगा, अब नहीं दूंगी अपनी, इसलिए वो आया बाइक पर उसने एसिड अटैक कर दिया। ये कहीं ना कहीं उन दोनों के बीच में कोई ना कोई बात हुई होगी, कोई रंजिश थी। अब लड़के को ईगो हो गया होगा, अब ईगो शांत कैसे करेंगे, ऐसे ही कर सकते हैं जिस तरीके की उसने हरकत की है। ऑब्वियसली अब सरकार, जो कानून है वो अपना काम कर रही है, पुलिस अपना काम कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का टॉपिक जो आप लोगों को मैंने बताया वो समझ में आया होगा। और ऐसे अपने आप को बनाइए कि कोई भी महिला आपके साथ है तो उसको ऐसा फील ना हो कि वो डर रही है या उसको असुरक्षित फील हो रहा है। वो कॉन्फिडेंस से बैठी है, उसको यकीन है कि वो अपने ही देश में है और उसके ऊपर कुछ भी ऐसी आंच नहीं आने वाली है। आपको अपना व्यवहार ऐसा बनाना होगा। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। क्या वीडियो की जो पीडीएफ है मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, अपने विचार कमेंट में रख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.